हेलो फ्रेंड्स, मेरे Dazzle Classes में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड्स, आज है छः जनवरी। छः जनवरी से जितने भी करंट अफेयर्स क्वेश्चन बनेंगे यहाँ से हम कवर करेंगे, जो आपके हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट, चाहे SSC, railway, UPSC, PSC, police constable, चाहे कोई भी स्टेट के एग्जाम दिला रहे हों, चाहे आप सेंट्रल गवर्नमेंट के एग्जाम दिला रहे होंगे, तो करंट करंट अफेयर्स जो आपके हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, खास करके आपके सभी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए, चाहे कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे। तो यहाँ से सात से आठ क्वेश्चन आपके हर एग्जाम में देखने को मिल जाता है, इसलिए करंट अफेयर्स को साथ में लेकर भी चलिए, क्योंकि सात से आठ क्वेश्चन आपके बहुत मायने रखता है। एक नंबर से आपका सिलेक्शन होना है नहीं, ये आपका जो कि बता देता है, तो इसलिए करंट अफेयर्स को भी साथ में लेकर चलिए। तो चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। अगर पहले बार मेरे चैनल में आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा ताकि आप तक नोटिफिकेशन पहुँच पाए। तो स्टार्ट करते हैं आज के सेशन। पहला क्वेश्चन हमारा, हाल ही में किस राज्य में जेलियांग्रोंग समुदाय का एक गान नगाई जो कि त्यौहार चार जनवरी 2023 को मनाया गया है? तो मणिपुर में, असम में, मेघालय में या डी है इनमें से कोई। तो हाल ही में मणिपुर राज्य में आपका जो समुदाय के लोग हैं, जेलियांग्रोंग जो समुदाय के लोग हैं, इनका जो गान लगाई त्यौहार इन लोग मनाया गया है चार जनवरी 2023 को। यह त्यौहार जो कि यह जो कि मणिपुर के आदिवासी समुदायों द्वारा इसको मनाया जाता है। इसमें जो नया साल जितने भी पिछले साल जो कि सबको भुलाकर ये नए साल की शुरुआत करने के लिए इस उत्सव को मनाया जाता है। नए साल साल के शुरुआत में इसको खास करके यह जो कि उत्सव को, त्यौहार को मनाया जाता है मणिपुर में। तो याद रखिए, जेलियांग्रोंग जो समुदाय का जो गान लगाई जो त्यौहार है, खासकर नए साल के उपलक्ष्य में उत्साह के साथ इन लोगों को मनाया जाता है। तो चार जनवरी दो हज़ार तेईस को यह उत्सव मनाया गया है मणिपुर में। मणिपुर की बात करें मणिपुर की बात करें मणिपुर की राजधानी है इम्फाल। एन बीरेन सिंह यहाँ के मुख्यमंत्री हैं और श्री ला गणेशन वर्तमान में यहाँ के राज्यपाल हैं। तो याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने कितने करोड़ रुपए के परिव्यय के साथ सरकार के महत्वाकांक्षी राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन मिशन को मंजूरी दी है? तो सत्रह हज़ार सात सौ चवालीस करोड़ और आपका अट्ठारह हज़ार सात सौ चवालीस करोड़ या उन्नीस हज़ार सात सौ चवालीस करोड़। तो इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, उन्नीस हज़ार सात सौ चवालीस करोड़। तो उन्नीस हज़ार सात सौ चवालीस जो करोड़ है, यह केंद्रीय मंत्र केंद्रीय मंत्री मंत्रिमंडल ने यहाँ पे लगभग इतना करोड़ रुपये के परिव्यय के साथ यहाँ पे सरकार के जो महत्वाकांक्षी जो योजना है राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन मिशन को यहाँ पे मंजूरी दी गई है। लगभग यह केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा पर उन्नीस हज़ार सात सौ चौवालीस करोड़ रुपये के परिव्यय के साथ इस जो कि इसको जो कि हरित हाइड्रोजन मिशन को यहाँ पे मंजूरी दी गई है। तो याद रखिए इसका सी ऑप्शन सही हो।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखिएगा। हाल ही में सत्रहवें प्रवासी भारतीय सम्मान पुरस्कार जिसे पीबीएसए कहा जाता है, तो इसका ऐलान कर दिया गया है। तीन पुरस्कारों के लिए कितने अप्रवासी भारतीयों को चुना गया है? तो सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस। तीस का जो सही ऑप्शन हो जाएगा आपका ट्वेंटी सेवन। यहाँ पे जो कि यहाँ पे सत्रहवें जो भारतीय सम, प्रवासी भारतीय सम्मान यहाँ से पुरस्कार का ऐलान किया है, जिसमें सत्ताईस पुरस्कारों के लिए यहाँ पे सत्ताईस अप्रवासी भारतीयों को यहाँ को चुना गया है। तो जो आपका प्रवासी जो दिवस है, इस किस लिए मनाया जाता है इस प्रवासी दिवस को? तो हर साल 9 जनवरी 1915 को, जो कि हमारे जो हमारे राष्ट्रपिता है महात्मा गांधी जी, तो महात्मा गांधी जी 9 जनवरी 1915 में महात्मा गांधी को दक्षिण अफ्रीका से, इन्होंने दक्षिण अफ्रीका से मुंबई वापसी के याद में इस दिवस को मनाया जाता है। 9 जनवरी को जो कि प्रवासी दिवस मनाया जाता है। याद रखिए वनडे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो 9 जनवरी को भारतीय प्रवासी दिवस मनाया जाता है महात्मा गांधी के वापस लौटने के उपलक्ष्य में। तो इस साल 2023 में इसका जो आयोजन है, प्रवासी जो दिवस के जो सम्मान है, कहाँ पे इस पर सम्मान दिया जाएगा? तो आयोजन मध्य प्रदेश सरकार द्वारा दिया जाएगा। तो मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश में इस बार 8 से 10 जनवरी 2023 तक इंदौर मध्य प्रदेश में इसका आयोजन किया जाएगा। जितने भी यहाँ पे पुरस्कार जो पुरस्कारित किए जाएंगे, 27 यहाँ पे अप्रवासी भारतीयों को यहाँ पर चुना गया है। तो आपके मध्य प्रदेश में इसका जो कि इसका आयोजन किया जाएगा, तो सभी को पुरस्कार यहाँ दिया जाएगा। तो याद रखिए सत्रहवां जो कि प्रवासी भारतीय दिवस है, याद रखिएगा सत्रहवां भारतीय प्रवासी दिवस है क्रम का, तो याद रखिएगा। तो यहाँ पे इसका बात करें तो आपका जो भारतीय जो प्रवासी जो सत्रहवें प्रवासी भारतीय सम्मान पुरस्कार जो ऐलान किया गया है, तो इस साल प्रवासी जो कि भारतीय जो कि सम्मान पुरस्कार करता है यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया में विज्ञान के संस्थान में तकनीकी और शिक्षा के क्षेत्र में काम करने वाले जगदीश आपके थेनुपति और भूटान के संजीव मेहता समेत 27 लोगों को इस, इस साल जो कि सत्रहवें भारतीय भारतीय सम्मान यहाँ पर पुरस्कार इन लोग को दिया जाएगा। तो याद रखिए लगभग 27 यहाँ पे अप्रवासी भारतीयों को चुना गया है, जिसमें से आपके भूटान के संजीव मेहता और जगदीश थेनुपति जो कि इन लोग को तकनीकी और शिक्षा क्षेत्र में इन लोग को यहाँ पे इस पुरस्कार को दिया जाएगा। तो याद रखिएगा इसका ये ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन देखता है, हाल ही में किसको बैंक ऑफ सिंगापुर के सीईओ नया नियुक्त किया गया है? तो जूलियस बेयर को, जेसन मो को, ली सिन लुंग को या डी है, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा जेसन मो। याद रखिए इनको हाल ही में बैंक ऑफ सिंगापुर के नया सीईओ इनका नियुक्त किया गया है जेसन सु को, जेसन मो को। तो इसका बी ऑप्शन याद रखिएगा, बैंक ऑफ सिंगापुर के सीईओ इनको नियुक्त किया गया है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में अप्रैल से वित्त वर्ष में खाद्य और उर्वरक सब्सिडी पर खर्च को घटाकर कितने लाख करोड़ रुपये का, का आपका रुपये का जो यहाँ पे भारत का लक्ष्य रखा गया है? तो यहाँ पे तीन दशमलव यहाँ पे सात करोड़ रुपया या आपके तीन दशमलव आठ या तीन दशमलव नौ या डी है, इनमें से कोई नहीं। तो हाल ही में अप्रैल से वित्त वर्ष में यहाँ पे अप्रैल खाद्य और यहाँ पे उर्वरक सब्सिडी पर लगभग खर्च को घटाकर तीन दशमलव यहाँ पे सात लाख करोड़ रुपये का यहाँ पे जो कि भारत का लक्ष्य इस साल रखा गया है घटाकर। तो याद रखिए यह उर्वरक सब्सिडी पर खर्च को घटाकर इतना आंकड़ा यहाँ पे भारत का लक्ष्य रखा गया है। तो इसका ए ऑप्शन याद रखिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में किसके नवीनतम प्रणालीगत जोखिम सर्वेक्षण जिसे एस आर एस कहा जाता है, इसके अनुसार वैश्विक स्पिल ओवर वित्तीय बाजार और सामान्य जोखिम बढ़ गए हैं जबकि व्यापक आर्थिक जोखिम कम हो गए हैं। तो एस बी आई का, सेबी की, आर बी आई का या डी है, इनमें से कोई नहीं थी। इसका सही ऑप्शन हो जाएगा आर बी आई, याद रखिएगा, जिसे आपका रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कहा जाता है। इसकी स्थापना एक अप्रैल 1935 में इसकी स्थापना किया गया है। इसके जो वर्तमान में गवर्नर हैं शक्तिकांत दास जी, जिसके गवर्नर है आरबीआई के। वनडे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, एक स्थापना कब किया है आरबीआई का, तो एक अप्रैल 1935 को इस, इस, इसकी स्थापना किया गया है। इसके गवर्नर शक्तिकांत दास है। इसका जो हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र में इसका मुख्यालय है आरबीआई का। तो हाल ही में आरबीआई ने नवीनतम प्रणालीगत यहाँ पे जोखिम सर्वेक्षण के अनुसार वैश्विक आपके स्पिल ओवर वित्तीय बाजार और सामान्य जोखिम बढ़े हैं, लेकिन जबकि व्यापक आर्थिक जोखिम कम हो गए हैं आरबीआई का। तो याद रखिए इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में आ, हाल ही में भारत निर्वाचन आयोग ने किसको अपना स्टेट आइकन बनाया गया है? तो अनुष्का शर्मा को, मैथिली ठाकुर को, कैटरीना कैफ को या डी है, इनमें से कोई नहीं। तो हाल ही में जो भारत निर्वाचन आयोग ने यहाँ पे जो सिंगर है मैथिली ठाकुर को जो कि अपना स्टेट आइकन बनाया गया है। तो मैं आपकी जो मैथिली ठाकुर है जो कि एक सिंगर है, याद रखिए बिहार के रहने वाली है, सुने होंगे इनका, एक सिंगर है मैथिली ठाकुर। तो जो भारत निर्वाचन आयोग ने यहाँ पे इनको स्टेट आइकन चुना गया है और भी यहाँ बिहार में भी स्टेट आइकन को चुना गया है। तो अपनी गायकी से लोगों के यहाँ पे दिल पर राज करने वाली इनको जानते हो, अगर नहीं जानते हो तो यहाँ पे यूट्यूब में सर्च करके देख लेंगे इसके बारे में, तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो एक सिंगर है मैथिली ठाकुर जो कि इनको स्टेट आइकन चुना गया है। तो अपनी गायकी के लोगों पे जो कि राज करने वाली सिंगर है, याद रखिएगा। और यहाँ पे इसको लगभग इनकी जो बिहार के रहने वाली है और इनका जो एज है लगभग 25 वर्ष की इनकी एज है। और यहाँ पे इस बार स्टे, स्टेट आइकन चुना गया है आपके भारत निर्वाचन आयोग मैथिली ठाकुर। तो लोगों को इस बार जागरूक करते, मतदाताओं को यहाँ पे जागरूक करते यहाँ पे दिखेंगी। तो निर्वाचन आयोग की बात करें तो निर्वाचन आयोग की जो स्थापना है 25 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना किया गया है। इसके जो अरुण गोयल है जो कि इसके वर्तमान में निर्वाचन आयोग के इसके अध्यक्ष हैं, याद रखिएगा। और इस एक क्वेश्चन और पूछा जाता है, भारत निर्वाचन आयोग की जो कि फर्स्ट अध्यक्ष अध्यक्ष किसको बनाया गया था? तो याद रखिए सुकुमार सेन को, जो कि निर्वाचन आयोग के फर्स्ट अध्यक्ष इनको बनाया। कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है सुकुमार सेन जो कि भारत निर्वाचन आयोग के फर्स्ट अध्यक्ष थे। वर्तमान अभी अरुण गोयल जिसके अध्यक्ष हैं, जो कि एक आईएएस ऑफिसर हैं, याद रखिएगा। भारत निर्वाचन आयोग की स्थापना 25 जनवरी 1905 को सॉरी 1950 को स्थापना किया गया था। तो हाल ही में भारत निर्वाचन आयोग ने जो कि अपना स्टेट आइकन मैथिली ठाकुर को बनाया गया। तो अभी मैंने इसका डिटेल बताया तो आपको पता ही होगा। बिहार के रहने वाली हैं, एक सिंगर है और जब इस बार मतदाताओं को जागरूक करते देखेंगी। अगला क्वेश्चन देख अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में इमा इनु इरित्पा महोत्सव कहाँ मनाया गया है? तो आपके मणिपुर में, असम में, मेघालय में, डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ए मणिपुर, याद रखिएगा। तो इमा इनु इरिप्पा जो महोत्सव है आपके मणिपुर में इसको इस उत्सव को मनाया जाता है। यह महिलाओं द्वारा रंगारंग कार्यक्रम जो कि महिलाओं इसमें जो कि यहाँ पे हिस्सा लेती हैं, रंगारंग कार्यक्रम जिसमें महिलाओं द्वारा इसको इस खेल में यहाँ पे इस कार्यक्रम में भाग लेती हैं। ये मणिपुर में जो कि इमो इनु इरप्पा उत्सव महोत्सव खासकर मणिपुर में रंगारंग कार्यक्रम इसको मनाया जाता है, तो याद रखिएगा। तो इसका ए ऑप्शन सही हो जाएगा। एक एक पहला क्वेश्चन मैंने ये बनाया था, जो गान नगाई जो त्यौहार है आपके मणिपुर में मनाया जाता है, याद रखिए पहले जो कि नए साल के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। फर्स्ट क्वेश्चन मैं बताया था करंट अफेयर्स में अभी, तो गान जो नगाई महोत्सव आपके मणिपुर में जो कि हाल ही में नए साल के उपलक्ष्य में भी मनाया गया है, तो याद रखिएगा। मणिपुर की बात करें, मणिपुर की राजधानी है इम्फाल। एन बीरेन सिंह वर्तमान में यहाँ के मुख्यमंत्री, श्री ला गणेशन वर्तमान में यहाँ के गवर्नर है, राज्यपाल हैं, तो याद रखिए इसका ए ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन देखता है, हाल ही में गोवा के मोपा एयरपोर्ट का नाम बदल कर का कर क्या रख दिया गया है या का कर दिया गया है? तो आपके अटल राष्ट्रीय हवाई अड्डा, इंदिरा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा या मनोहर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा या डी है, इनमें से कोई नहीं। तो हाल ही में गोवा राज्य ने वहाँ के जो मोपा एयरपोर्ट का नाम हाल ही में चेंज कर दिया गया, तो बदल कर यहाँ पे मनोहर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा रखा गया है। तो याद रखिए इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा कि इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। गोवा की बात करें, गोवा की राजधानी है यहाँ पे पणजी यहाँ की राजधानी है। प्रमोद सावंत यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, श्रीधरन पिल्लई वर्तमान में यहाँ के राज्यपाल हैं। तो याद रखिएगा, तो गोवा के मोपा जो एयरपोर्ट है इसका नाम चेंज कर यहाँ पे मनोहर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कर दिया गया है। तो याद रखिएगा इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में दीदी सुरक्षा कवच अभियान किस राज्य में शुरू किया गया है? तो आपके पश्चिम बंगाल में, असम में, मेघालय में <clears throat> या डी है, इनमें से कोई नहीं। तो हाल ही में पश्चिम बंगाल के जो मुख्यमंत्री हैं आपके जानते होंगे इनको, पश्चिम बंगाल के सी ममता बनर्जी जो कि यहाँ के पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री। तो हाल ही में दीदी सुरक्षा कवच जो अभियान है पश्चिम बंगाल में इनके द्वारा लाया गया है। तो दीदी सुरक्षा जो कवच है, इस अभियान का जो उद्देश्य है यहाँ पे लोगों को यहाँ पे जागरूक करना और यहाँ के जो उनके पार्टी के जो सदस्य हैं पश्चिम बंगाल के, जिन्हें जिनके भी उनके कार्यकर्ता हैं, सबों को यहाँ पे सभी अलग अलग जगहों में भेजे जाएंगे। जो भी उनके योजना से वंचित हैं या उन लोग लाभ उठा नहीं पा रहे हैं तो उन लोग को जाके उनके पार्टी के लोग यहाँ पे उन लोग को इस जो कि जितना भी योजना सरकार द्वारा चलाया जा रहा है उनको लाभ दिलाना इस जो कि दीदी सुरक्षा जो कवच है इसका मुख्य उद्देश्य है। तो जितने भी जो वंचित हैं लोगों को यहाँ पे जागरूक किया जाएगा, उनको जितने भी जो योजनाएं हैं उनसे लाभ डायरेक्ट उनको दिलाया जाएगा उनके पार्टी के द्वारा। तो पश्चिम बंगाल की बात करें, पश्चिम बंगाल की राजधानी है, पश्चिम बंगाल की राजधानी है कोलकाता और ममता बनर्जी यहाँ के मुख्यमंत्री हैं और वर्तमान में जो नया यहाँ के राज्यपाल बनाए हैं, याद रखिएगा सी वी आनंद बोस, जो कि इनको नया नियुक्त राज्यपाल हैं। याद रखिए क्वेश्चन पूछा जा सकता है, सी वी आनंद बोस यहाँ के नए नियुक्त राज्यपाल हाल ही में इनको नियुक्त किया गया है। तो याद रखिए दीदी सुरक्षा जो कवच अभियान पश्चिम बंगाल के द्वारा लाया गया है। अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में हिमाचल प्रदेश के विधानसभा के नए अध्यक्ष कौन यहाँ पे चुने होंगे या कौन होंगे? तो आपके इंद्रदत्त लखनपाल, कुलदीप सिंह पठानिया या राजेंद्र राणा या डी है, इनमें से कोई नहीं। तो हाल ही में हिमाचल प्रदेश के विधानसभा हाल ही में नए अध्यक्ष आपके कुलदीप सिंह पठानिया को नए नियुक्त यहाँ पे किया जाएगा। तो हाल ही में कुलदीप सिंह पठानिया, याद रखिए, अब हिमाचल प्रदेश के विधानसभा के नए अध्यक्ष इनको चुना जाएगा कुलदीप सिंह पठानिया को, याद रखिएगा। हिमाचल प्रदेश की बात करें, हिमाचल प्रदेश की समर सीजन में यहाँ की कैपिटल शिमला होता है, या विंटर सीजन में यहाँ की जो कैपिटल है धर्मशाला होता है। सुखविंदर सिंह सुक्खू जो यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, याद रखिए नया नियुक्त किया गया हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री नया नियुक्त किया है, कौन है तो पूछा जाएगा तो सुखविंदर सिंह सुक्खू, याद रखिए नया सीएम इनको नियुक्ति है। और जयराम ठाकुर यहाँ के सॉरी पहले मुख्यमंत्री थे, लेकिन राजेंद्र आर्लेकर यहाँ के राज्यपाल हैं। तो याद रखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है। अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में राज्य खाद्य सुरक्षा योजना तहत कौन सी राज्य सरकार एक वर्ष के लिए मुफ्त चावल प्रदान करेगी? तो उड़ीसा, पंजाब, हिमाचल प्रदेश या डी है, इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा उड़ीसा, याद रखिएगा। तो हाल ही में उड़ीसा जो राज्य सरकार ने यहाँ पे जो कि राज्य में खाद्य सुरक्षा योजना के तहत यहाँ पे राज्य सरकार ने, उड़ीसा राज्य सरकार ने एक वर्ष के लिए मुफ्त चावल यहाँ पे प्रदान करेगी। तो लोगों को यहाँ पे जितने भी यहाँ पे लोग को जो नहीं पा रहे हैं या लाभ नहीं उठा पा रहे हैं, तो राज्य सरकार उड़ीसा सरकार ने एक वर्ष के लिए यहाँ पे सभी गरीब लोग को यहाँ पे मुफ्त में चावल प्रदान करने जा रही है उड़ीसा सरकार। उड़ीसा की बात करें, उड़ीसा की राजधानी है भुवनेश्वर और यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक, जो कि सबसे बार यहाँ पे चर्चित रहते हैं मुख्यमंत्री हैं यहाँ के आपके नवीन पटनायक जी। यहाँ के जो गणेशी लाल है यहाँ के राज्यपाल हैं गणेशी लाल जी, यहाँ के राज्यपाल है, याद रखिए। यहाँ से दो तीन क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनते हैं। आपका जो पैगोड़ा या कोणार्क मंदिर कहाँ स्थित है, तो आपके भुवनेश्वर या सॉरी आपके उड़ीसा में स्थित है। और जो पुरी जगन्नाथ मंदिर है आपके उड़ीसा में स्थित है। कलिंगा स्टेडियम भुवनेश्वर में स्थित है, जो कि उड़ीसा की राजधानी है। और चावल अनुसंधान है आपके कटक में है। कटक कहाँ है, तो आपके उड़ीसा में स्थित है। क्वेश्चन यहाँ से घुमा के बहुत सारा क्वेश्चन पूछा जाता है, तो याद रखिएगा।
तो इसका ए ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने 4 जनवरी 2023 को राजस्थान के पाली जिले के रोहट में कौन से राष्ट्रीय स्काउट या गाइड जम्बूरी का उद्घाटन किए हैं? तो सोलहवें क्रम का, सत्रहवें, अट्ठारहवें या डी है, इनमें से कोई नहीं। तो हाल ही में अट्ठारहवें क्रम के यहाँ पे इस राष्ट्रीय स्काउट गाइड के यहाँ पे जम्बूरी के इस उद्घाटन किया गया है। तो हमारे राष्ट्रपति जो द्रौपदी मुर्मू जी ने 4 जनवरी 2023 को राजस्थान के <clears throat> याद रखिए राजस्थान के पाली जिले के रोहट में लगभग अट्ठारहवें क्रम के राष्ट्रीय स्काउट और गाइड जम्बूरी का उद्घाटन किए हैं। तो राष्ट्रपति अभी राजस्थान पहुंचे हुए थे, तो इसका सी ऑप्शन याद रखिएगा, इनका उद्घाटन किए हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में किस देश ने एशियाई प्रशांत डाक संघ का नेतृत्व संभाला है? तो भारत, बांग्लादेश, श्रीलंका या डी है, इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा ए ऑप्शन भारत, याद रखिए। तो हाल ही में भारत ने एशियाई प्रसाद और डाक संघ का नेतृत्व संभाला है। तो एशियाई प्रसाद डाक संघ क्या आइए समझते हैं। तो इसका फुल फॉर्म होती है, जो फुल फॉर्म होता है एशियाई प्रसाद डाक संघ का, एशियन पैसिफिक आपका रिकोस्टल यूनियन, इसका पोस्टल यूनियन, इसका जो कि एशियन पैसिफिक पोस्टल यूनियन इसका फुल फॉर्म होता है, जिसे हम अप्पू के नाम से इसको जाना जाता है। एक डाक सेवा बोर्ड के इसको रूप में जानते हैं। तो यहाँ के जो पूर्व डाक सेवा के जो पूर्व सदस्य थे आपके विनय प्रकाश सिंह को इस महीने इनको अप्पू के अगले महासचिव के रूप में इनको जो कि पदभार संभालेंगे। तो डाक संघ जो कि यहाँ पे जो डाक संघ होता है इसका जो तो इस साल डाक संघ का जो नेतृत्व भारत संभालेगा, इसमें यहाँ पे जितने भी डाक सेवा होता है इसमें यहाँ पे लोगों को जागरूक करना और डाक सेवा से जितने भी समस्याएं उसको यहाँ पे जो कि बात किया जाएगा और डाक सेवा से जितने भी प्रॉब्लम आती है उसको इस सॉल्व करना, इस जो कि इस बार एशियाई जो डाक संघ है इसका नेतृत्व भारत को दिया गया। इसमें ये सब चर्चाएँ जो डाक सेवा है उसको जो कि आसानी बनाने के लिए इस इस पर चर्चा किया जाएगा। तो इसका ए ऑप्शन याद रखिएगा। तो एशियाई प्रशांत डाक संघ का नेतृत्व इस साल भारत सौंपेगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन हमारा, हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री आवासीय भूमि अधिकार योजना शुरू की गई है? तो आपके मध्य प्रदेश के द्वारा, पंजाब के द्वारा, हिमाचल प्रदेश या डी है, इनमें से कोई नहीं। तो हाल ही में मध्य प्रदेश सरकार द्वारा हाल ही में इस राज्य सरकार ने यहाँ पे मुख्यमंत्री आवासीय भूमि अधिकार योजना यहाँ पे शुरू की गई है, तो याद रखिएगा। तो हाल ही में मध्य प्रदेश राज्य सरकार ने जितने भी गरीब लोग हैं या जिनके पास भूमि वगैरह नहीं है या वंचित हैं, तो उन लोगों को डायरेक्ट सरकार के द्वारा इसके हिसाब से आवासीय भूमि अधिकार योजना के तहत जो कि सरकार ने जो गरीब जो मजदूर जो जिसके पास घर वगैरह नहीं है उनको इस लाभ इस योजना के माध्यम से उनको घर दिया जाएगा। तो इसके हिसाब से मुख्यमंत्री ने यहाँ के मध्य प्रदेश के आवासीय भूमि अधिकार योजना शुरू की है, जो जिसके पास जो कि सबका घर होता है, जिनके पास घर नहीं है, जो गरीब मजदूर हैं, तो उनको यहाँ पे पक्का घर बना के दिया जाएगा। तो ये जो योजना है मध्य प्रदेश के सरकार द्वारा इसको लागू किया गया है। तो मध्य प्रदेश की बात करें, मध्य प्रदेश की राजधानी, यहाँ की राजधानी है भोपाल, और यहाँ के जो जो सीएम है मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान यहाँ के, जो कि मुख्यमंत्री है मंगू भाई पटेल वर्तमान में यहाँ के राज्यपाल हैं। तो याद रखिएगा एमपी सरकार ने यहाँ पे मुख्यमंत्री आवासीय भूमि अधिकार योजना मध्य प्रदेश द्वारा लाया गया, जो गरीब लोग होते हैं उनको लिए सीधा इस भूमि दिया जाएगा उनको। तो आज के करंट अफेयर्स कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर पहले बार आए होंगे चैनल में, चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा ताकि आप तक नोटिफिकेशन पहुंच पाए। तो चलिए बस आज के लिए इतना ही, थैंक यू.